अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel instant and classic cooking. आज की रेसिपी है kaddu Ka halwa. Kaddu या लौकी सबको ही बहुत पसंद होती है। इसका जब मीठा बनाया जाए तो it just amazing, trust me. चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए चाहिए एक मीडियम साइज़ का kaddu, वन कप खोवा, टू पिंच इलायची, one cup sugar, two to three spoon ghee. मैंने यहाँ लिया है पैन, इसमें ghee ऐड करते हैं। जैसे ये गर्म होगा मैं ऐड करूँगी kaddu, या इसको आप कह सकते हैं लौकी। जैसे ही आप इसको ग्रेट करेंगे क्विकली बनाना स्टार्ट कर लें, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाता है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी ghee में और दो से तीन मिनट के लिए पका लूँगी ताकि ये सॉफ्ट हो जाए और एकदम halwai वाला टेस्ट आए। इस स्टेज पे हम डालेंगे खोआ। मैंने इस खोए को थोड़ा सा दूध डालकर इसको सॉफ्ट कर लिया था ताकि ये आसानी से kaddu में मिक्स हो जाए। अगर आपके पास खोआ नहीं है तो आप इसकी जगह दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर खोए का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये Home Made Khowa है। आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगी। अच्छा मिक्स करके खोए को kaddu के साथ पकाएंगे ताकि इसका सारा फ्लेवर इसमें आ जाए। अब यहाँ मैं डालूँगी वन कप शुगर। इसको भी आप अच्छे से मिक्स कर लें। आप यहाँ मिल्क मेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिल्क मेड ऑलरेडी मीठा होता है तो आप शक्कर की क्वांटिटी को हाफ़ कर दें। इसको मैं और दो से तीन मिनट के लिए पकाऊंगी ताकि ये पूरा सॉफ्ट हो जाए। इसी तरह से लगातार हिलाते रहें ताकि ये नीचे से चिपके ना। देखें शक्कर का पानी ऑलमोस्ट सूख गया। अब मैं इसको कवर करके वन मिनट के लिए पकाऊंगी। मुझे यहाँ मीठा थोड़ा सा कम लग रहा था, इसीलिए मैं सो, मैंने सोचा थोड़ा सा और शुगर डाल लेते हैं।
इसको मैं मिक्स करके शक्कर मेल्ट होने तक पकाऊंगी। साथ ही मैं डाल रही हूँ one to two drop food colour. ये मैं इसीलिए डाल रही हूँ ताकि हलवे का कलर एकदम परफेक्ट लगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करके दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि परफेक्ट halwa रेडी हो जाए। जैसे ही halwa अतराफ से तेल छोड़ना स्टार्ट करे तो आप समझ जाइएगा कि परफेक्ट halwa रेडी है। देखिए कितना यम्मी लग रहा है। इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए अब हम इसको डिश आउट करते हैं। आप इसको किसी भी तरह सजा सकते हैं। मैंने यहाँ बादाम के साथ गार्निश कर दिया। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा और न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को क्लिक करिए।